मैं गड़ों को मैं वन्दा भी करती हूँ, सभी मेरे भारत के लोगों, गड़ों शाली, इतिहास के वारिशों, मैं आप सबको तहर बहुत नमन करती हूँ हमारे समाज में जन्म लेने वाले सब्गुरु कभीर साहब, त्योति राथ फुले, रभी जाज जी, आदि अनेक महान फुर्शों, दॉक्टर भीम राव, अम्बेद कर जी के चर्णों में वन्दन करती हूँ आज में दिल्ली के इस स्थान से, जन्तर विंतर का जो स्थान है, यहां से बोलने का साथ, जो जुटा पा रही हूँ उसका स्रे आदनिये, उमे सिंजी, गोतम जीकों में देती हूँ कि इनोंने मुझे सम्ता सेनिक तल का प्रदेश कमांडर नुक्त किया और जो आयोजक है, मैं उन्ही सब का बहुत-बहुत आभार वेक्त करती हूँ कि मुझे बाबा साथ की बेटी को यहां पर बोलने का अवसर मिला मैं जागा नहीं, बस एक मिलिट में अपनी बात खतम करूँगी मैं भारत सरकार से, इस मंच के मात्यम से कहना चाती हूँ कि जो हमारे महानपुरुष है, जिनों ने जो साइकते लिखा है सब्गुरु कभीर साब ने जो साइकते लिखा है जोती राव फूले ने जो गुलाम गिरी फुस्तक लिखी है उसके भारत सरकार विद्यालों में शामिल करे कभीर साथ ने जो लिखा है उसको पाथे क्रम में शामिल करे दोक्तर धीमरा वंबेट करजी ने जो किताबे लिखी है उन पुष्टकों को पाथे क्रम में शामिल करे साथ ही मैं एक निवेदर और करना चाहती हूँ कि आयोध्या, आयोध्या किसी राम की नहीं है, आयोध्या भगवान बुद्ध की है, और वहाँ पर बहुत बिश्कल बनाया जाए, वहाँ पर हमारे भगवान बुद्ध की जितने भी और जो भी हमारी वहाँ पर खुजाई में प्रतिमाएं निकलिये, वहाँ पर रखी भारतिय संभीधान ही हमारा राजधारमिक प्रवित्र ग्रंथ है। हम भारत की शान हमारा भारतिय संभीधान है। और हम सब का हम भारत के लोग हैं। हम भारत के बुत्ती जीवी लोग हैं। बुत्ती हमारे पास है। इसलिए हम अपने आपको बहुत समाज का कहते हैं, क्योंकि इंसान के पास ही बुद्थी हलती है, इसलिए हम बुद्थी मानों का मानवतेवादी धर्म जो है बगवान बुद्थी की सिक्साएं उनका पालन करते हैं। धर्मन हिंदू जेन है मेरी लाइनों को भर ध्यां से सुञेगा कि हम संप्रदाय को धर्म मोलते है संप्रदाय में और धर्म में बहुत अंतर है धर्म ना हिंदू जेन है धर्म ना मुस्लिम बाद धर्म तो मन की सुद्देता धर्म शांति सुप जेन संप्रदाय और धर्म में अंतर है मेरे भाईयों हम बहुत समाज के लग है बहुत समाज का धरम मानवता है, क्योंकि भगवान बुद्ध ने हमें केवल मानवता सिखती, हमें बहुत धरम नहीं, मानव धरम हमारा है, बहुत समाज हमारा है, बुद्ध धम और संग को मैं वंदन करती हूँ, बुद्ध का मतलब मैं ठोड़ी से देर में और बता देना च जाती हूं भूत्व का मतलब होता है ग्यान, भूत्व सब्सक्त गच्छावी हम ज्ञान की शरन में जाते हैं, हम धन्म की शरन में जाते हैं, हम संग की शरन होते हैं और आज हम यहाँ पर जो इखटे हुए हैं, वो हम अपने भुदिष्ट लोग के लिए अलग से हम कानूर बनाने के लिए इखटे हुए हैं और विक्सुल संग की तरह से जो महा बोधी मंदिर है वो आज ब्रामणों की कर्षों में हैं उसे हटाने के लिए हम यहां पर इखटे हुए हैं मैं एक पूछना चाहती हूँ कि ब्रामणों ने हमारे बोध्रों के मंदिरों के कबचा क्यों किया हुआ है क्योंकि वो लोग विस्व के सामने बहुत हैं और हम लोग बली थैं पिछड़े हैं हम बुदिश्ट नहीं हैं क्योंकि हमारे पास बोध्रों का प्रामाण पत्र नहीं है और नहीं हमें सरकार आसानी से यह प्रामाण पत्र जारी करती है तो 2021 की जो गणना होगी उसमें आप अपने आपको बहुत लिखे और बहुत दिखे एक बात और के ना चाहती हूँ कि सरकार जब प्रवेश दिलाती है विट्डियाले के अंदर उस समय प्रवेश फॉम पर बच्चे का धर्म पूछा जाता है बच्चे का धर्म क्यों पूछो बाई बच्चे का समाज पूछो या सम्परता पूछो तो मजबूरी में SPS के आउपी सीके लोगों को हिंदू लिखना पड़ता है वो बहुत ही ललक है आप समसे निमेदन करूँगी कि उस कोलम को हटवा दो प्रमेश के समय बच्चा मजबूरी में मेरे पिदादी ने खुद ने मजबूरी में हिंदू लिखा चबकि मैं हिंदू नहीं हूँ मेरा सम्माज मेरे बावा साथ से है मेरे पतागत गोताम बुदू से है मेरे बहुते समाज की जितने भी महानफुरू से उनके खुल से मेरा रिष्टा है मैं बावा साथ की बेटी हूँ, मैं बुट्टा की बेटी हूँ, मैं कभीर साहथ की बेटी हूँ मैं हिंदू नहीं हूँ, मैं इस देश की मालकिन हूँ ये जनीन हमारी है जे भारत एक साथ बुलेगा जे भारत जे भीम जे सम्मिधान हम भारत वासी हैं हम भारत के लोग हैं यह हमारे बावा साथ ने हमें भारती सम्मिधान की प्रस्तावना में लिखा है आइंब हमें के में बनाव का सिंखायै थी मान धर्म सिखाया था कोई और नहीं, मुझे आपने धेरे पुर्वक सुना, उसके लिए मैं धन्यवाद देती हूँ, समस्त आयुजन करता हूँ का, जे भारत, जे धीम, जे सम्धिधार।